तो देखो जैसा कि हम डिस्कस कर रहे थे मैथमेटिकल डेरिवेशन ऑफ एम्पलीफिकेशन, ठीक है, थ्रेशोल्ड कंडीशन अपने डिस्कस कर रहे थे और एम्पलीफिकेशन की, एम्पलीफिकेशन के लिए मैथमेटिकल डेरिवेशन डिस्कस कर रहे थे। तो हमने स्टार्ट किया था स्पॉन्टेनियस एमिशन से और हमने कहा था जो स्पॉन्टेनियस, जो हमारे पास में यदि अपने जो लाइट हमें मिल रही है वो मोनोक्रोमेटिक लाइट नहीं मिल के हमें एक विड्थ की फॉर्म में एक लाइट मिलेगी। जी ओमेगा यहाँ पे डेंसिटी है, डेंसिटी ऑफ स्टेट, ठीक है। डेंसिटी ऑफ स्टेट के बारे में, डेंसिटी ऑफ स्टेट रिप्रेजेंट करती है number of particular frequencies for given frequency range, ठीक है। uh, मतलब डी ओमेगा रेंज में हमारे पास में कितने नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी है लाई कर रही है, उसको अपने कह देते हैं डेंसिटी ऑफ स्टेट। एक डेंसिटी ऑफ स्टेट एनर्जी के लिए भी यूज़ होता है, फ्रीक्वेंसी के लिए भी यूज़ होता है, ठीक है। अब फ्रीक्वेंसी और एनर्जी एक ही चीज़ है, उसमें डिफ्रेंशिएट नहीं है कुछ भी, उसमें डिफरेंस नहीं है कुछ भी। तो जी ओमेगा डी ओमेगा यहाँ पे है डेंसिटी ऑफ स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। और जो फ्रीक्वेंसी स्प्रेड है हमारा वो ओमेगा नॉट के अबाउट है, और इसकी जो नेट वैल्यू है जी ओमेगा डी ओमेगा, इसको इंटीग्रेट करें तो इसकी जो टोटल वैल्यू होगी वो वन होगी। ये प्रोबेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है, नेट प्रोबेबिलिटी, जो नेट डिस्ट्रीब्यूशन है फ्रीक्वेंसी का ओमेगा, ओमेगा नॉट के अबाउट, उसके लिए जो नेट प्रोबेबिलिटी है उसको हमने जी ओमेगा डी ओमेगा जो इंटीग्रेशन है वो वन है, ठीक है। और जी ओमेगा डी ओमेगा क्या रिप्रेजेंट करता है, डेंसिटी ऑफ स्टेट को। ये हमने डिस्कस किया था। फिर हमने यहाँ पे डिस्कस किया था total number of stimulated emission per unit time per unit volume is given as D N two by D T omega two one B two one rho omega N two G omega D omega. अब यहाँ पे जो स्टिमुलेटेड एमिशन करेंगे पार्टिकल, अब वो, वो कर को, अब टोटल तो एन टू पार्टिकल, अब एन टू के कितने पार्टिकल है वो पार्टिसिपेट करेंगे, एन टू में से particle will participate in stimulated process will be, ऐसे तो, ऐसे तो है नहीं भाई सारे के सारे एन टू पार्टिसिपेट करेंगे, कितने एन टू पार्टिसिपेट करेंगे, वो है N two G omega D omega, ठीक है। तो N two G omega D omega. अब यहाँ पे डिपेंड करेगा कि जो हमारा रो ओमेगा है, रो ओमेगा क्या है यहाँ पे, रो ओमेगा है हमारे पास में density of incident radiation, density of incident radiation, incident radiation क्या है हमारे पास में, ठीक है, तो उस पर भी ये डिपेंड करेगा। अब यहाँ पे बी टू वन की यदि वैल्यू पुट कर दें तो हमारे पास में ये फॉर्मूला बन जाएगा, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ N two pi square C cube over h cut N naught cube T S P. N naught क्या है यहाँ पे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम का, वहाँ हमने लिखा नहीं था, वैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी ऐड कर सकते हैं उसमें, जब हमने ए टू वन और बी टू वन में एक रिलेशन निकाला था ना, बी टू वन और ए टू वन में, ठीक है, जो रिलेशन था वहाँ पे एन नॉट क्यूब भी तुम यूज़ कर सकते हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। एन नॉट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, यदि वैक्यूम की बात करेंगे तो इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। और देखो ये डेरिवेशन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको बहुत ज़्यादा ऐसे मत सीरियस लेना कि ये मतलब क्या चल रहा है इसमें, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेरिवेशन नहीं है, लेकिन मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। हमें सिर्फ फाइनल रिजल्ट से मतलब है यहाँ पे। और ये टॉपिक भी हम कह सकते हैं laser physics में जो टॉपिक है, जो रेट इक्वेशन है वो मोस्ट यूज़फुल है। अब अपने रेट इक्वेशन आगे डिस्कस करेंगे, थ्री लेवल लेजर में रेट इक्वेशन लिखते कैसे हैं, वो यूज़फुल है। उसके अलावा जो हम कह सकते हैं यहाँ पे एक थ्रेशोल्ड कंडीशन अपने पास में निकल के आएगी, वो थोड़ी बहुत यूज़फुल है, बाकी और इतना यूज़फुल नहीं है कुछ भी, लेकिन वो करना पड़ेगा हमें, ज़रूरी है, क्या पता कौन कौन सा क्वेश्चन कैसा क्वेश्चन बन जाए, ठीक है। बाकी जो रेजोनेटर कैविटी में जो नंबर ऑफ मोड्स बनते हैं और जो कैविटी टाइम होता है वो फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, वो मैं तुम्हें अभी लिखवा दूंगा, ठीक है। तो ये हमारे पास में, तो ये होगा rho omega G omega D omega upon omega cube. ये ओमेगा क्यूब इसके नीचे ही था, बी टू वन के अंदर था ओमेगा क्यूब, ठीक है। तो हमने यहाँ लिख दिया ओमेगा क्यूब। तो ये हमारे पास में फॉर्मूला है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो केस हो सकते हैं हमारे पास में, केस दो हो सकते हैं। फर्स्ट केस की बात करें, फर्स्ट केस होगा हमारे पास में if atom is interacting with, लिख देता हूं मैं, if atom is interacting with, if atom is interacting with radiation whose spectrum is very broad, whose spectrum is very broad compared to G omega, ठीक है। तो एक ऐसे जो हमारा जो देखो जो स्टिमुलेटेड एमिशन हो रहा है यहाँ से यहाँ तक, वो एन टू पार्टिकल की वजह से हो रहा है और इसकी कुछ विड्थ है, और जो विड्थ है इसकी डेंसिटी ऑफ स्टेट को हमने जी ओमेगा से रिप्रेजेंट किया है, जी ओमेगा डी ओमेगा से। अब यहाँ पे जो रेडिएशन इससे इंटरेक्ट कर रही है, अब ये जो रेडिएशन है ये मोनोक्रोमेटिक ना होके ये रेडिएशन कैसी रेडिएशन है जिसका स्पेक्ट्रम बहुत ज़्यादा ब्रॉड हो। ब्रॉड का मतलब इसमें फ्रीक्वेंसी रेंज बहुत ज़्यादा हाई हो, हाई ब्रॉड रेंज हो यहाँ पे। अब वेवलेंथ जो फ्रीक्वेंसी रेंज है वो मतलब यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी रेंज है डी ओमेगा वो बहुत ज़्यादा स्मॉल रेंज है, यहाँ जो फ्रीक्वेंसी रेंज जो हमें इंसिडेंट मिलेगी वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड है, एक ब्रॉड लाइन हमें मिलेगी। जो ब्रॉड लाइन हमें मिलेगी इनमें से कुछ पार्ट होगा जो इससे इंटरेक्ट करेगा, तो मतलब यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि जो सभी के सभी एन टू पार्टिकल है उनका स्टिमुलेटेड एमिशन हो, क्योंकि यहाँ पे सभी टाइप की फ्रीक्वेंसी आ जाएगी इस ब्रॉड रेंज में, ठीक है। मान लो ये कंप्लीट रेंज है फ्रीक्वेंसी की, इनमें से ये जो कंप्लीट पोर्शन है ये इसके अंदर लाई करेगा, तो ये इसे मैच करेगा और जो पार्टिकल है वो नीचे की तरफ डीके होंगे, स्टिमुलेटेड एमिशन होंगे। तो इस केस में हमारे पास में जो रेट होगा स्टिमुलेटेड एमिशन का वो ये होगा N two pi square C cube H cut N naught cube T S P. अब इस केस में, पर्टिकुलर केस में जो रो ओमेगा है वो हमारे पास में इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, जी ओमेगा डी ओमेगा, और G D G omega D omega की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, क्योंकि सारे पार्टिकल है वो इंटरेक्ट कर रहे हैं, सभी पार्टिकल इंटरेक्ट कर रहे हैं तो हमारे पास में, और ये जो यहाँ पे जो पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी है rho omega C cube H cut N naught cube T S P, और ये होगा हमारे पास में rho omega upon omega cube भी है अंदर, rho omega upon omega cube, इसको ओमेगा प्राइम भी लिख सकते हो, एक particular frequency omega prime, omega prime लिख सकते हैं। ओमेगा प्राइम एक फ्रीक्वेंसी रेंज होगी हमारे पास में, ठीक है, जिस फ्रीक्वेंसी के लिए जो सभी के सभी पार्टिकल है वो स्टिमुलेटेड एमिशन करेंगे। तो इसकी जो वैल्यू होगी हमारे पास में, ये जो वैल्यू होगी जी ओमेगा डी ओमेगा, इसकी वैल्यू वन होगी। वन क्यों होगी? क्योंकि सभी के सभी पार्टिकल यहाँ पे there is possibility of interacting of all particle, ठीक है, यहाँ पे सभी के सभी पार्टिकल है वो इंटरेक्ट करेंगे तो एक पॉसिबिलिटी है हमारे पास में। तो ये हमारे पास में गामा टू वन होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो हम स्पेक्ट्रा ड्रॉ भी कर सकते हैं, जो रो ओमेगा है हमारे पास में, ये रो ओमेगा और यहाँ पे ये जी ओमेगा, जी ओमेगा एक स्मॉल रेंज में है हमारे पास, तो ये इसके अंदर लाई करेगा जी ओमेगा, ठीक है। यदि अपने स्पेक्ट्रम ड्रॉ करें तो रो ओमेगा की जो रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा लार्ज है और जी ओमेगा जो है उसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा स्मॉल है, तो इसमें सभी के सभी पार्टिकल वो इसके अंदर इंक्लूड हो जाएंगे, तो इस वजह से इंटीग्रेशन वन हो जाएगा हमारे पास में, और पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा प्राइम के टर्म में इसको अपने रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसमें डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट केस हमारे पास में जो है केस सेकंड, केस सेकंड हमारे पास में है, we now consider the extreme case in which atom is interacting with, atom is interacting with, atom is interacting with near monochromatic radiation, near monochromatic radiation if the frequency of incident radiation, if the frequency of incident radiation is omega prime. अब यहाँ पे जो सेकंड केस है इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो हम रेडिएशन इंसिडेंट करवा रहे हैं वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की करवा रहे हैं। यहाँ पे जो रेडिएशन इंसिडेंट हो रही है ये वाली, ये एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की हो रही है, ये अब ब्रॉड रेंज नहीं है जैसे पहले वाला केस में था, ये एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी है जिसकी विड्थ है, इसकी जो विड्थ है ये एक पर्टिकुलर मोनोक्रोमेटिक लाइट है, इसकी जो विड्थ है वो इससे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कम है। तो यहाँ पे जो पर्टिकुलर केस होगा, ये जो स्पेक्ट्रा अपने ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे ये जी ओमेगा होगा हमारे पास में, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं यहाँ रो ओमेगा होगा, एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा प्राइम पे ये रो ओमेगा होगा हमारे पास में, ठीक है। अब यहाँ पे सभी के सभी पार्टिकल है वो स्टिमुलेटेड एमिशन नहीं कर सकते, तो यहाँ पे हमारे पास में जो ओमेगा टू वन होगा वो ये होगा ओमेगा टू वन, ये होगा N two pi square C cube लिख देता हूँ मैं ये, H cut omega prime cube, omega बाहर निकाल लिया omega prime, N naught cube T S P in G omega prime यहाँ बाहर आ जाएगा और यहाँ पे होगा रो ओमेगा डी ओमेगा, ठीक है। अब यहाँ पे जी ओमेगा प्राइम बाहर आ जाएगा, एक पर्टिकुलर उस फ्रीक्वेंसी के लिए जी ओमेगा क्या है हमारे पास में, ठीक है, rho omega D omega integration के अंदर रहेगा और जी ओमेगा बाहर आ जाएगा। जी ओमेगा मतलब उस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी, पहले देखो रो ओमेगा बड़ा था, रो ओमेगा रेंज बड़ी थी तो रो ओमेगा बाहर आ गया था और जी ओमेगा डी ओमेगा की वैल्यू हमारे पास में वन थी, ठीक। अब यहाँ पे जो ब्रॉड रेंज है वो किसकी है, जी ओमेगा की ब्रॉड रेंज है और रो ओमेगा की स्मॉल रेंज है, क्योंकि मोनोक्रोमेटिक लाइट इंसिडेंट करवा रहे हैं, ठीक है। तो जी ओमेगा बाहर आ जाएगा किसी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे, जिस फ्रीक्वेंसी को अपने इंसिडेंट करवा रहे हैं उसी फ्रीक्वेंसी पे जी ओमेगा प्राइम बाहर आ जाएगा। तो ये और rho omega D omega integration के अंदर रहेगा, तो इसको अपने लिख देंगे rho N two pi square C cube H cut omega prime cube N naught cube T S P G omega prime और इसको हमने लिख दिया रो, ठीक है। नेट डेंसिटी इसकी जो मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन है इसकी टोटल डेंसिटी क्या है, वैसे मोनोक्रोमेटिक लाइट है तो इसकी जो रो ओमेगा डी ओमेगा है ये है हमारे पास में टोटल डेंसिटी, ठीक है। तो उसको रो से अपने रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास में ओमेगा टू वन होगा दोनों पर्टिकुलर केसेस में। एक हमने केस लिया जब जो स्पेक्ट्रम है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, एक हमने केस लिया जो हमारे पास में जो स्पेक्ट्रम है वो स्मॉल स्पेक्ट्रम है या मोनोक्रोमेटिक लाइट है। तो देखो अब अपने डिस्कस करते हैं यहाँ पे लाइट एम्पलीफिकेशन। जो लाइट है हमारे पास में जो अपने इंसिडेंट करवा रहे हैं, वो कैसे एम्पलीफाइड होती है, उसकी इंटेंसिटी इंक्रीज होती है या डिक्रीज होती है जब वो रेजोनेटर कैविटी से पास करती है, तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अपने कंसीडर करते हैं collection of atom and let a near monochromatic radiation of energy density at frequency omega prime pass through it. हमारे पास में कलेक्शन ऑफ एटम है, एक एक्टिव मीडियम है हमारे पास में। Let's say we have active medium. Active medium मतलब जो लेज़र का मीडियम है, ठीक है। एक्टिव मीडियम में सॉलिड भी हो सकता है हमारे पास में, गैसेस लेज़र भी हो सकती है। और एक्टिव मीडियम और एक लाइट पास करवा रहे हैं इसे, that is monochromatic, monochromatic active medium में हमारे पास में कलेक्शन ऑफ एटम है। अब कुछ ग्राउंड स्टेट में है, कुछ एक्साइटेड स्टेट में है, और एक मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन है जो इससे पास कर रहे हैं अपने, monochromatic radiation is pass through it, और जिसकी फ्रीक्वेंसी है हमारे पास में ओमेगा प्राइम, और जिसकी इंटेंसिटी है आई, इंटेंसिटी हमारे पास में आई है। लेट्स से हमारे पास में ये जो इंटेंसिटी आई है वो पास करती है हमारे पास में, लेट्स से ये हमारे पास में मीडियम है, ये हमारे पास में एक प्लेट है, ठीक है, पी वन प्लेट है, और एक हमारे पास में ये पी टू प्लेट है, और इसके बीच में हमने एक एक्टिव मीडियम रखा हुआ है। इन दो प्लेट के बीच में हमने एक एक्टिव मीडियम रखा हुआ है जो कलेक्शन ऑफ एटम है हमारे पास में, और इसकी जो डिस्टेंस है लेट्स से इसको अपने जेड एक्सिस कंसिडर कर लेते हैं, this is our Z axis. तो ये जो प्लेट है वो पोजीशन जेड पे रखी है, ये रखी है जेड प्लस डी जेड पे, तो इन दोनों प्लेट के बीच की जो डिस्टेंस है वो डी जेड है। लेट्स से जब इंटेंसिटी आई एंटर कर रही है तो इस प्लेट पे जो इंटेंसिटी है वो आई जेड है, और जब इस प्लेट तक लाइट पहुंचती है तो इसकी इंटेंसिटी हो जाती है I Z plus D Z. और यहाँ पे बहुत सारे एटम हैं, collection of atom. Let's say अपने एक्टिव मीडियम, अपने एक जनरल केस डिस्कस कर रहे हैं, एक एक्टिव मीडियम की बात कर रहे हैं अपने यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे जो एरिया ऑफ प्लेट है, एरिया ऑफ प्लेट वो हमारे पास में कितना है, एस है। इस प्लेट का जो ये वाला एरिया है, ये वाला एरिया, ये एस है। समझने की कोशिश करना, अपने ये देख रहे हैं भाई अंदर जो इंटेंसिटी है वो इंक्रीज हुई या डिक्रीज हुई। प्लेट में जब पी वन प्लेट पे इंटेंसिटी एंटर कर रही है तो वो आई जेड है, जब पी टू प्लेट से वो बाहर निकल रही है तो इंटेंसिटी उसकी I Z plus D Z है। तो इंटेंसिटी इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी वो किस पे डिपेंड करेगा, वो अपने कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ the net amount of energy, the net amount of energy entering the volume, entering the volume, इसका वॉल्यूम कितना है, इस, इस, इस कंप्लीट दो प्लेट के बीच का जो वॉल्यूम है वो है S D Z. S area plate का, डी जेड डिस्टेंस है, तो एरिया इंटू डिस्टेंस हमारे पास में क्या हो जाएगा, volume between plate P one and P two. अब नेट अमाउंट ऑफ एनर्जी कितनी एंटर हुई इस वॉल्यूम के अंदर, पहले खाली था वॉल्यूम, इंटेंसिटी गई, कुछ इंटेंसिटी बाहर निकल गई, अब कितनी इंटेंसिटी गई और कितनी बाहर निकल गई, उन दोनों का जो डिफरेंस है वो होगा यहाँ जो जो एनर्जी है वो स्टोर्ड हुई, यहाँ जो इंटेंसिटी है वो स्टोर्ड हुई। तो ये होगा हमारे पास में I Z minus I Z plus D Z, ये होगा हमारे पास में net amount of energy entering the volume S D Z, ठीक है। और इस ये हमारे पास में नेट इंटेंसिटी होगी into area, intensity into area भी करेंगे अपने, तो ये एनर्जी आ जाएगी हमारे पास में। एनर्जी क्या होती है हमारे पास में, इंटेंसिटी इनटू एरिया, ठीक है। वैसे तो per unit time per unit area होता है, तो अपने हम कह सकते हैं जो इंटेंसिटी होगी हमारे पास, जो एनर्जी होगी हमारे पास में, एनर्जी पर यूनिट टाइम की ये बात कर रहा है, जो एनर्जी पर यूनिट टाइम कितनी स्टोर्ड हुई अंदर, वो है हमारे पास में इंटेंसिटी इनटू एरिया। एरिया इसका कितना है, प्लेट का जो एरिया है वो एस है हमारे पास में। तो I Z minus I Z plus delta Z, तो इसको क्या लिख सकते हैं, I Z, इसको क्या लिख सकते हैं अपने, इसको I Z लिख सकते हैं plus D I by D Z into D Z, ये लिख सकते हैं इसको। हायर ऑर्डर टर्म को अपने नेगलेक्ट कर देंगे, I Z से I Z cancel हो जाएगा, तो will come out to be D I by D Z into S D Z. S D Z area है इसका, ठीक है। तो ये हमारे पास में है net amount of energy entering the volume S D Z, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये हमारे पास में let's say this is our first equation. अब यहाँ पे देखो the energy absorb by atom going from, अब यहाँ पे प्रोसेस क्या होंगे, अंदर क्या होंगे, एमिशन भी होगा अब्जॉर्प्शन भी होगा, ठीक है। अपने स्टिमुलेटेड एमिशन और स्टिमुलेटेड अब्जॉर्प्शन की बात कर रहे हैं, तो अंदर जो एमिशन होगा और अब्जॉर्प्शन भी होगा, तो अब्जॉर्प्शन में इंटेंसिटी अब्जॉर्ब होगी, एमिशन में इंटेंसिटी रिलीज होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं अपने अब्जॉर्प्शन की। तो अब्जॉर्प्शन में कितनी एनर्जी अब्जॉर्ब हुई, ठीक है, जो इंटेंसिटी अंदर एंटर कर रही है उसका कुछ पार्ट अब्जॉर्ब होगा, तो कितना पार्ट अब्जॉर्ब हुआ वो डिस्कस करते हैं। The energy, the energy absorbed by atom going from level 1 to level 2, level let's say दो लेवल है पार्टिकल के, लेवल 1 से लेवल 2 में जाने में कितनी एनर्जी है वो अब्जॉर्ब हुई, वो है हमारे पास में ओमेगा वन टू, ये हमारे पास में है ओमेगा वन टू। यहाँ पे देखो ओमेगा टू वन निकाला था हमने, ये है total number of stimulated emission per unit time per unit volume, और ओमेगा वन टू है total number of stimulated absorption per unit time per unit volume. ये है हमारे पास में total number of stimulated absorption per unit time per unit volume, ठीक है, इनटू एरिया से मल्टीप्लाई कर दिया इसको, ठीक है, तो ये आ गया हमारे पास में per unit time per unit length, ठीक है, एरिया वॉल्यूम से, सॉरी वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दिया हमने, तो ये आ गया total number of stimulated absorption per unit time, ठीक है, और इसको एनर्जी से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, तो ये हमारे पास में आ गई energy absorb by atom going from level one to two per unit time. Per unit time कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब्ड हुई, क्योंकि ये हमने क्या निकाला था, ये निकाला था हमने net amount of energy entering the volume per unit time, क्योंकि एरिया से मल्टीप्लाई किया ना इंटेंसिटी को, ठीक है, तो ये पर यूनिट टाइम है, क्योंकि इंटेंसिटी होती है energy per unit time per unit area. जो इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है वो होता है energy per unit time per unit area, ये याद रखना, ठीक है। तो ये भी हमारे पास में पर यूनिट टाइम है। H omega prime, H omega prime है जो फोटोन अपने इंसिडेंट करवा रहे हैं, एच ओमेगा प्राइम उसकी एनर्जी है, तो उसका कितना पार्ट एब्जॉर्ब हुआ वो ये है, ठीक है। लिख देता हूँ यहाँ पे, where H prime omega H H H cut omega prime is energy absorbed when atom going from level 1 to 2। Level 1 to 2 में जब एटम जा रहा है तो कितने, कितना एनर्जी का फोटोन एब्जॉर्ब कर रहा है वो एच ओमेगा प्राइम है। तो पर यूनिट टाइम कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है वो omega one two S d Z into H omega prime, ठीक है। सेम इसी तरीके से the energy released through the energy, एक और प्रोसेस क्या हो रहा है यहाँ पे, the energy released through stimulated emission, stimulated emission from level 2 to 1। Stimulated emission में कितनी एनर्जी पर यूनिट टाइम है वो रिलीज हो रही है, वो होगी omega two one S d Z into H cut omega prime. इतनी एनर्जी है वो रिलीज हो रही है। तो नेट एनर्जी एब्जॉर्ब्ड कितनी हुई, energy absorb per unit time कितनी हो रही है, नेट एनर्जी, ये एमिट हो रही है एनर्जी और वो एब्जॉर्ब हो रही है, तो नेट, क्योंकि एब्जॉर्प्शन प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी क्योंकि टू लेवल है, ठीक है। तो हम क्या, हम कह सकते हैं, लेट्स से अपने कंसिडर करके चल रहे हैं भाई एब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो रहा है, एमिशन कम हो रहा है, क्योंकि पार्टिकल ग्राउंड स्टेट में है ज़्यादा पार्टिकल, तो एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा, ये हमें पता है। तो नेट एनर्जी एब्जॉर्ब्ड कितनी हुई, the energy absorb per unit time, the energy per unit time in volume S D Z. तो वो कितना होगा, इन दोनों का डिफरेंस ले लो, omega one two minus omega two one, और ये होगा H cut omega prime S D Z, ठीक है। और ये वैल्यू हम ओमेगा टू वन निकाली हुई है, वैसे ही ओमेगा वन टू भी निकल जाएगी। H pi square C cube H cut omega prime cube, monochromatic light वाला केस यूज़ करना है, हमने दो केस डिस्कस किए थे तो हमें ये सेकंड वाला केस यूज़ करना है, ठीक है, क्योंकि मोनोक्रोमेटिक लाइट इंसिडेंट करवा रहे हैं। एन नॉट उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो जाएगा, T S P spontaneous decay time हो जाएगा, जो ये ए टू वन होगा हमारे पास में, rho into G omega prime, rho density of radiation है जो अपने इंसिडेंट करवा रहे हैं, और N one minus N two, ठीक है। बाकी सारी क्वांटिटी सेम रहेगी, बस एक में एन वन होगा एक में एन टू होगा, तो एन वन माइनस जो अब्जॉर्प्शन की बात करेंगे तो वहाँ पे एन वन आएगा और एमिशन की बात करेंगे तो वहाँ पे एन टू आएगा, into H cut omega prime S D Z. ये हमारे पास में होगा net energy absorb per unit time in a volume S D Z, ठीक है। और हमारे पास में यहाँ से तो इस इक्वेशन को कह दो, ये इक्वेशन है हमारे पास में सेकंड। तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से देखो, फर्स्ट क्या दी, net amount of energy entering the volume, जितनी एंटर कर रही है अमाउंट ऑफ एनर्जी, ठीक है, कितनी एंटर कर रही है, मतलब यहाँ से इतनी एंटर की और कुछ लीव कर गई, तो इसके अंदर कितनी रहेगी पर यूनिट टाइम एनर्जी, वो ये है। तो ये दोनों क्वांटिटी इक्वल है, ये वाली क्वांटिटी और ये वाली क्वांटिटी दोनों इक्वल है, इक्वेटिंग फर्स्ट एंड सेकंड। तो ये क्या आएगा हमारे पास में, D I by D Z, ठीक है, ये आएगा हमारे पास में डी आई बाई, देखो यहाँ पे D I by D Z, S D Z cancel हो जाएगा, दोनों तरफ से एस डी जेड कैंसिल हो गया, तो ये आ गया हमारे पास में pi square C cube H cut omega prime cube N naught cube T S P rho into G omega prime, और यहाँ पे एक माइनस साइन है ऑलरेडी, और ये है N one minus N two, ये हमारे पास में N one minus N two into H cut omega prime, ये आ जाएगा हमारे पास में। अब यहाँ पे देखो एच कट से एक एच कट कैंसिल हो गया, ओमेगा प्राइम से एक ओमेगा प्राइम कैंसिल हो गया, यहाँ पे टू बचेगा, तो आएगा minus pi square C cube omega prime square N naught cube T S P rho into G omega prime N one minus N two. अब देखो ये इंटेंसिटी है हमारे पास में D I by D Z. अब यहाँ पे देखो एक हम वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे, ये हमारे पास में energy absorb per unit time in volume S D Z. अब यहाँ पे एक क्वांटिटी अपने पुट करेंगे यहाँ पे, जो ये क्वांटिटी है रो की जो वैल्यू होगी हमारे पास में वो होगी N naught I by C, ये होगी रो हमारे पास में जो energy density, energy density rho क्या है, एनर्जी डेंसिटी रो क्या होता है, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम।
ये रो होता है हमारे पास में। तो एनर्जी क्या होती है हमारे पास में, इंटेंसिटी की टर्म में यदि बात करें तो एनर्जी होती है हमारे पास में इंटेंसिटी इनटू एरिया, ठीक है। एनर्जी होती है intensity into area into time, ठीक है। ये हमारे पास में एनर्जी होती है, तो एनर्जी को लिख दिया intensity into area into time. नीचे है वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या होता है, एरिया इंटू डिस्टेंस, एरिया से एरिया कैंसिल हो गया, डिस्टेंस पर यूनिट टाइम, तो इंटेंसिटी पर यूनिट वॉल्यूम, तो ये रो होगा। तो आई क्या, तो रो इंटू वी क्या होगा हमारे पास में, आई इंटेंसिटी। तो रो वेलोसिटी को क्या लिख सकते हैं, वेलोसिटी होगी हमारे पास में C by N naught, N naught है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सी है velocity, velocity of light in vacuum, तो सी बाय एन नॉट ये वेलोसिटी वी होगी इन मीडियम, यदि मीडियम की बात करें, ठीक है। तो ये आई होगा, तो रो क्या आ जाएगा, N naught C, N naught I upon C, तो ये रो लिख देंगे अपने। तो रो अब यहाँ पे देख सकते हो, rho into C upon N naught को क्या लिख सकते हैं, I, rho into C upon N naught को क्या लिख सकते हैं, आई। तो एक रो ये रहा, एक सी यहाँ से आ जाएगा, अपॉन एक एन नॉट आ जाएगा, तो इसको आई लिख देंगे। तो माइनस पाई स्क्वायर ये सी स्क्वायर बचेगा, ठीक है, into G omega prime upon omega prime square, N naught square बचेगा, टी एस पी बचेगा, N one minus N two बचेगा, इंटू आई लिख देंगे इसको, D I by D Z. तो इस फॉर्मूले को अपने लिख सकते हैं D I by D Z equal to minus alpha I. ये हमारे पास में फॉर्मूला होगा। यहाँ पे अल्फा क्या होगा हमारे पास में, pi square C square G omega prime N one minus N two upon omega prime square N naught square T S P. ये हमारे पास में अल्फा होगा, ठीक है। और अल्फा की वैल्यू यहाँ पे डिपेंड करेगी एन वन और एन टू की वैल्यू पे। अब यहाँ से इस, इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो सभी को पता है ये इक्वेशन का जो सॉल्यूशन है वो क्या आएगा, I Z equal to I naught E की पावर माइनस अल्फा जेड, ये इसका सॉल्यूशन होगा। तो इंटेंसिटी है वो डिपेंड करेगी अल्फा पे कि वो इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी। यदि मैं इसमें फर्स्ट केस यदि डिस्कस करें, देखो if N one is greater than N two, जो ऑब्वियसली होगा टू लेवल लेजर में number of particle ground state में ज़्यादा होंगे, ठीक है, तो उस केस में जो अल्फा की वैल्यू है वो पॉजिटिव होगी। अल्फा की वैल्यू पॉजिटिव है तो इसका मतलब जो इंटेंसिटी है वो डिक्रीज करेगी। और डिक्रीज क्यों करेगी, क्योंकि एब्जॉर्प्शन है वो स्टिमुलेटेड एब्जॉर्प्शन है वो एमिशन से ज़्यादा है, जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है वो रेट ऑफ एमिशन से ज़्यादा है, क्योंकि एन वन की वैल्यू एन टू से ज़्यादा है। तो इस केस में हम कह सकते हैं जो इंटेंसिटी है वो, ये फॉर्मूला याद रखना है तुम्हें, और अल्फ़ा तुम्हें पता होना चाहिए क्या है यहाँ पे। वो ये इतना डेरिवेशन किया, इसको तुम्हें दोबारा याद रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये फॉर्मूला इंटेंसिटी का जो फॉर्मूला है ये याद रखना है तुम्हें, ठीक है। आई नॉट ई की पावर माइनस अल्फा जेड, अल्फा क्या है और अल्फा किस पे डिपेंड करता है, ठीक है। एब्जॉर्प्शन एमिशन से ज़्यादा है। सेकंड केस डिस्कस करें। सेकंड केस में यदि एन टू एन वन से ज़्यादा हो जाता है तो ये पॉपुलेशन इन्वर्जन है, पॉपुलेशन इन्वर्जन। तो इस केस में हमारे पास में जो अल्फा है वो लेस देन जीरो हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, तो इंटेंसिटी है वो इंक्रीज करेगी, और यही हमें चाहिए, इंटेंसिटी इंक्रीज करेगी तो ये जो एमिशन है, जो स्टिमुलेटेड एमिशन है वो ज़्यादा होगा एब्जॉर्प्शन से। तो ये हमारे पास में एक पर्टिकुलर केस है, ठीक है। तो आई होप ये तुम्हें समझ में आया होगा। बस यहाँ पे ये आई का फॉर्मूला याद रख लेना, ये पूरा डेरिवेशन दोबारा तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, ठीक है ना, इतना काम का है तुम्हारे लिए। बस ये आई इंटेंसिटी का फॉर्मूला थोड़ा सा याद रख लेना और ये पर्टिकुलर केस तुम्हें पता होने चाहिए, ठीक है। डिस्कस करते हैं इसमें, आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट। तो देखो अब अपने डिस्कस करते हैं नेक्स्ट हमारे पास में है that is threshold condition. Threshold condition, देखो थ्रेशोल्ड कंडीशन क्या है हमारे पास में, थ्रेशोल्ड कंडीशन भी कह देते हैं इसको, या threshold condition for population inversion भी कह देते हैं, पॉपुलेशन इन्वर्जन। देखो क्या मतलब है इसका थ्रेशोल्ड कंडीशन का। हमने ये डिस्कस किया था कि यदि पॉपुलेशन इन्वर्जन को यदि अपने अचीव कर लें, लेट्स से हमारे पास में ग्राउंड लेवल है, ये फर्स्ट लेवल है एन वन एन टू, यदि अपने पॉपुलेशन इन्वर्जन को अचीव कर लें और मिरर लगा दें यहाँ पे, ठीक है, जो हमारे पास में रिफ्लेक्टिंग मिरर है वो अपने यहाँ पे लगा दें, जिसको अपने रेजोनेटर कैविटी कह देते हैं, तो हमारा काम हो जाएगा। लेज़र अपने बना सकते हैं, क्योंकि जो एमिशन है वो एब्जॉर्प्शन से, जो एमिशन रेट है वो एब्जॉर्प्शन रेट से ज़्यादा होगा, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं होगा प्रैक्टिकली, ठीक है। प्रैक्टिकली देखो हमने एमिशन और एब्जॉर्प्शन सिर्फ स्टिमुलेटेड एमिशन और स्टिमुलेटेड एब्जॉर्प्शन कंसीडर किया था अभी तक, ठीक है। हमने बाकी एब्जॉर्प्शंस कंसीडर नहीं किए, यहाँ पे और भी बहुत सारे लॉसेज होंगे जिनको हमने कंसीडर नहीं किया। हमने सिर्फ क्या कंसीडर किया, एक एमिशन हो रहा है जिसको स्टिमुलेटेड एमिशन कंसीडर किया हमने, और एक अब्जॉर्प्शन हो रहा है जिसको स्टिमुलेटेड अब्जॉर्प्शन हमने कंसीडर किया। और भी बहुत सारे लॉसेज हो रहे हैं, वो हमने कंसीडर नहीं किए। यदि सिर्फ यही लॉसेज होगा, यदि सिर्फ स्टिमुलेटेड अब्जॉर्प्शन वाला ही लॉस है, तो हमारे पास में N two greater than N one population inversion है, वो रिक्वायर्ड, इनफ रिक्वायर्ड कंडीशन है जिसे अपने लेज़र फॉर्म कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो लॉसेज होते हैं वो सिर्फ एब्जॉर्प्शन की वजह से नहीं है, यहाँ पे लॉसेज डिफ्रैक्शन लॉसेज भी है, रिफ्लेक्टिविटी लॉसेज भी है, और भी बहुत सारे लॉसेज है यहाँ पे। कौन कौन से लॉसेज है? एक डिफ्रैक्शन लॉसेज भी, एब्जॉर्प्शन लॉसेज तो है ही है, ये एब्जॉर्प्शन हो रहा है जो, ये लॉस ही एक टाइप से लेज़र के लिए। एक लॉसेज है डिफ्रैक्शन लॉसेज, रिफ्लेक्टिविटी लॉसेस, और भी बहुत सारे लॉसेज है। तो इन लॉसेस को भी कंसिडर करेंगे और देखेंगे कि एन टू की वैल्यू एन वन से कितनी ज़्यादा होनी चाहिए। ज़्यादा तो होनी चाहिए, जस्ट ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जस्ट ज़्यादा कब हो सकती है? जब एमिशन और एब्जॉर्प्शन वाले लॉसेस को ही, जब सिर्फ एब्जॉर्प्शन लॉसेस को ही कंसिडर करेंगे। जब बाकी लॉसेस को भी कंसिडर करने लग जाएंगे तब हमें देखना होगा कि एन टू की वैल्यू एन वन से कितने अमाउंट में ज़्यादा हो कि वो उन लॉसेस को भी कवर कर सके, क्योंकि एम, क्योंकि जो कवर करेगा वो तो एमिशन ही करेगा, तो एमिशन इतना होना चाहिए कि वो सभी लॉसेस को कवर कर सके। तो उस अपने उस इन्वर्जन को कहेंगे threshold population inversion, threshold condition for population inversion. N two की वैल्यू है वो एन वन से कितने अमाउंट में, the amount of, the amount of N two minus N one, जो N two minus N one का जो अमाउंट है वो कितना होना चाहिए, मिनिमम, द मिनिमम अमाउंट कितना होना चाहिए, minimum amount of N two minus N one, वो होगी हमारे पास में थ्रेशोल्ड कंडीशन। तो अपने लॉसेस को भी कंसिडर करेंगे यहाँ पे, ठीक है, रिफ्लेक्टिविटी लॉसेस को भी कंसिडर करेंगे, ठीक है, और अपने इसको कंसिडर करेंगे और इसको देखेंगे अपने जो हमारे पास में थ्रेशोल्ड कंडीशन आती है वो क्या आती है निकल के, ठीक है। तो यहाँ पे डिफ्रैक्शन लॉसेस को तो अपने, अ, एक कैविटी का जो शेप है वो चेंज करके कवर कर सकते हैं, लेकिन रिफ्लेक्टिविटी लॉसेस को अपने नहीं कवर कर सकते, तो अपने वहाँ पे उसके लिए अपने थ्रेशोल्ड कंडीशन का यूज़ करेंगे। तो जैसे हमारे पास मैं इसकी डेफिनेशन लिख देता हूँ, the minimum population inversion density is required to, the minimum, the minimum population inversion, population inversion density is required, required to overcome the losses, overcome the losses. This is called the threshold population inversion. This is called the threshold population inversion. I hope ये समझ में आया होगा तुम्हें कि सिर्फ एन टू की वैल्यू एन वन से ज़्यादा हो इससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि और भी बहुत सारे लॉसेस है उनको भी कवर करना है। तो एन टू की वैल्यू एन वन से कितनी ज़्यादा है उसकी एक मिनिमम वैल्यू होगी, that is threshold population inversion. Let's say हमारे पास में दो मिरर है, इसको कैलकुलेट करते हैं ये होगी क्या। लेट्स से दो मिरर है हमारे पास में, एक की रिफ्लेक्टिविटी आर वन है, एक की रिफ्लेक्टिविटी आर टू है। लेट्स से हमारे पास में जो वाई है या गामा कह दो इसको, ये गेन कोफिशिएंट है जिससे इंटेंसिटी गेन होगी हमारे पास में, और अल्फा हमारे पास में वो है let's say it is attenuation coefficient, ये इंटेंसिटी को डिक्रीज करेगा, जो हमने अभी डिस्कस किया था, इंटेंसिटी इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी। और यदि अपने बात करें अब्जॉर्प्शन की बात करें, अब्जॉर्प्शन की बात करें तो अब्जॉर्प्शन के लिए हमारे पास में अल्फा की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी, स्टिमुलेटेड अब्जॉर्प्शन की बात करें, ये हमने डिस्कस किया था अभी। और स्टिमुलेटेड एमिशन की बात करें, स्टिमुलेटेड एमिशन तो अल्फा की वैल्यू लेस देन जीरो होगी, इसका मतलब जो गामा है वो हमारे पास में माइनस अल्फा है स्टिमुलेटेड एमिशन के लिए। देख सकते हो यहाँ पे हमने डिस्कस किया था, ये रहा कहाँ गया, ये रहा, अल्फा की value greater than zero for absorption और अल्फा की वैल्यू लेस देन जीरो, अल्फा की वैल्यू लेस देन जीरो इसको लिख दिया y equal to minus alpha, तो हम कह सकते हैं गामा की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। तो वो हम कह सकते हैं ये क्या है हमारे पास में स्टिमुलेटेड एमिशन है। तो गेन कोफिशिएंट है गामा और अल्फा है हमारे पास में एटेन्यूएशन कोफिशिएंट, और reflectivity R one and R two, और इन दोनों मिरर के बीच की जो डिस्टेंस है let's say it is T. Let's say हमारे पास में जो पार्टिकल है वो यहाँ से इंटेंसिटी यहाँ से मूव कर रही है और इसकी इंटेंसिटी आई नॉट है, अब यहाँ से ट्रैवल कर रही है, यहाँ तक ट्रैवल करती हुई आएगी ये, तो जब इस डी डिस्टेंस जब ये ट्रैवल करेगी तो इसकी इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, आई नॉट ई की power gamma minus alpha D. Gamma उसकी इंटेंसिटी को इंक्रीज करेगा, अल्फा उसकी इंटेंसिटी को डिक्रीज करेगा। अल्फा की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन जीरो है, गामा की वैल्यू हमेशा माइनस अल्फा है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। गामा जो है हमारे पास में वो उसकी इंटेंसिटी को बढ़ाएगा, गामा की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, गामा की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन जीरो और अल्फ़ा की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन जीरो है। और गामा क्या है, माइनस अल्फ़ा। इसका मतलब अल्फ़ा की वैल्यू है एक ही, देखो है अल्फ़ा ही, अल्फ़ा की वैल्यू एक केस में पॉजिटिव एक केस में नेगेटिव। जहाँ अल्फ़ा की वैल्यू नेगेटिव उसको हमने गामा कंसिडर कर लिया क्योंकि वो इंटेंसिटी को इंक्रीज कर रहा है, बस यही है, ठीक है। तो जब आई नॉट इस पॉइंट से चल के इस पॉइंट तक पहुंचेगी तो उसकी जो इंटेंसिटी वो कितनी हो जाएगी, I naught equal to E की power gamma minus alpha into D. अब गामा और अल्फ़ा की वैल्यू क्या है उस पर ये डिपेंड करेगी इंटेंसिटी कितनी डिक्रीज हुई है इंक्रीज हुई है। अब जब ये रिफ्लेक्ट करेगी, इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट करेगी, रिफ्लेक्ट होकर दोबारा आएगी तो यहाँ पे एक रिफ्लेक्टिविटी मल्टीप्लाई में आ जाएगा इसके R two into I naught E की power gamma minus alpha D. अब जब ये वापस यहाँ पहुँचेंगी तो ये सेकंड राउंड हो जाएगा, ये मतलब एक ही राउंड है, ये हाफ राउंड हो गया था, ये कंप्लीट राउंड हो जाएगा। कंप्लीट राउंड हो जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा are to ई की power gamma minus two gamma minus alpha D. Two का फैक्टर आ जाएगा क्योंकि दो राउंड ले इसने एक ये राउंड लिया था तो गामा माइनस अल्फा डी हो जाएगा, ये राउंड दोबारा लेगा तो two gamma minus alpha D R two. अब यहाँ से जब रिफ्लेक्ट करेगा इस मिरर से तो यहाँ पे एक रिफ्लेक्टिविटी कांस्टेंट आर वन और आ जाएगा, R one R two I naught E की power two gamma minus D, two gamma minus alpha D. ये हमारे पास में एक कंप्लीट राउंड के बाद में जो इंटेंसिटी होगी वो ये होगी आफ्टर वन कंप्लीट राउंड। जो इंटेंसिटी होगी वो क्या होगी हमारे पास में, I naught R one R two E की power two gamma minus alpha D. Half round और कर देगी तो ये थ्री गामा हो जाएगा, फिर दोबारा रिफ्लेक्ट करेगी तो are to एक और मल्टीप्लाई में आ जाएगा, यहाँ से रिफ्लेक्ट करेगी तो फिर आर वन और मल्टीप्लाई में आ जाएगा। सेकेंड राउंड में ये हो जाएगा R one square R two square I naught E की power four gamma minus alpha D. दो राउंड बाद after two round, after two complete round. Complete round का मतलब दोनों तरफ मूव कर रही है, यहाँ से गई यहाँ वापस आई, मतलब टू डी डिस्टेंस चली। टू कंप्लीट राउंड के बाद में क्या हो जाएगा, I naught R one square R two square E की power four gamma minus alpha D. लेकिन अपने को एक ही राउंड की बात करनी है, एक राउंड के बाद में जो उसकी इंटेंसिटी है वो ये हो जाती है। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्या क्या है ये फैक्टर। ये इंटेंसिटी हो जाती है आफ्टर वन राउंड, और यहाँ पे जो हमारे पास में डी है वो क्या है, कैविटी लेंथ।
और गामा है गेन कोफिशिएंट, वो लिख दिया मैंने। R one and R two है यहाँ पे reflectivity of mirror, reflectivity of mirror, ठीक है। तो हम कह सकते हैं लेज़र ऑसिलेशन बिगिन होने के लिए जो ये हमारे पास में ये जो फैक्टर है आर वन आर टू, इसकी वैल्यू ग्रेटर देन वन होनी चाहिए, क्योंकि इंटेंसिटी की वैल्यू आई नॉट से ज़्यादा, initial intensity I naught, I naught थी, तो जो वन राउंड के बाद में जो इंटेंसिटी होगी वो आई नॉट से ऑब्वियसली ज़्यादा होनी चाहिए। कितनी ज़्यादा होनी चाहिए? ये जो फैक्टर है ये वन से ज़्यादा होना चाहिए, वन के इक्वल होना चाहिए, वन से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। लिख देता हूँ, hence for laser oscillation to begin, laser oscillation to begin हमारे पास में आर वन आर टू ई की power two gamma minus alpha D, इस, इसकी जो value greater than equal to one होनी चाहिए, तभी तो इंटेंसिटी आई नॉट से ज़्यादा होगी या आई नॉट के इक्वल होगी, या तो इक्वल हो या ग्रेटर देन हो। इक्वल होगी तो इंटेंसिटी सेम रहेगी, कोई एम्पलीफिकेशन नहीं होगा, और ग्रेटर देन होगी तो इंटेंसिटी इंक्रीज करेगी। और जो इक्वलिटी साइन है वो रिप्रेजेंट करता है थ्रेशोल्ड कंडीशन। इक्वलिटी साइन, यहाँ पे जो लॉसेस कंसिडर किए हमने सिर्फ रिफ्लेक्शन लॉसेस कंसिडर किए हैं, ये लॉसेस तो ऑलरेडी थे हमारे पास में, अब्जॉर्प्शन और एमिशन, और हमने यहाँ पे रिफ्लेक्शन लॉसेस को एक्स्ट्रा कंसिडर कर लिया, उसकी वजह से हमारे पास में एक थ्रेशोल्ड कंडीशन आ रही है, ठीक है। हमने अभी कोई डिफ्रैक्शन लॉसेस वगैरह कंसिडर नहीं किए, डिफ्रैक्शन लॉसेस अलग है, डिफ्रैक्शन लॉसेस कंसिडर होंगे कैविटी की जो शेप है उसको चेंज करके, वहाँ अपने उसको ओवरकम करने की कोशिश करेंगे, वो अपने सिलेबस में भी नहीं है तुम्हारे। तो लेज़र ऑसिलेशन बिगिन करने के लिए हमारे पास में ये कंडीशन होनी चाहिए। तो हम कह सकते हैं here equality sign, equality sign represent the, represent the threshold condition for population inversion, inversion, ठीक है। तो यहाँ से इक्वलिटी साइन, ये जो आर वन आर टू ई की power two gamma minus alpha D, ये किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल होगा। तो यहाँ से लिख सकते हैं अपने पास में जो गामा आएगा, यहाँ से अपने गामा भी फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ से जो गामा आएगा हमारे पास में ई की power gamma minus alpha D, और ये आएगा हमारे पास में one upon R one R two, ठीक है। अपने इसका लॉग ले सकते हैं, लॉग ले लो इसका दोनों तरफ, गामा माइनस अल्फा डी, तो लॉग लेंगे तो ये आएगा log minus R one R two, तो ये आएगा हमारे पास में gamma D equal to alpha D minus log R one R two, तो ये आ जाएगा हमारे पास में, यहाँ पे टू का फैक्टर भी था, two alpha D two gamma D, ठीक है, और गामा आ जाएगा हमारे पास में alpha minus one by two D log R one R two. ये हमारे पास में गामा और अल्फा में एक रिलेशन है, और ये सभी, ये हमारे पास में है गेन कोफिशिएंट, ये हमारे पास में है लॉस कोफिशिएंट, ठीक है, जो हमारे पास में एब्जॉर्प्शन लॉस कोफिशिएंट, और आर वन और are to हमारे पास में है जो रिफ्लेक्टिविटी की वजह से जो हमारे पास में लॉसेज हो रहे हैं, ठीक है। इसको कह दो इक्वेशन नंबर सेकंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, ठीक है। तो ये एक इक्वेशन है हमारे पास में। अब इसमें अपने कंसीडर करते हैं, यदि हम सिर्फ लॉसेस को कंसीडर करें, हम गेन को कंसीडर नहीं कर रहे, एक बार अपने सिर्फ लॉसेस को कंसीडर करते हैं और क्या लॉसेस होते हैं तो वहाँ से कंडीशन निकालने की कोशिश करते हैं। देखो क्या है, इन एब्सेंस ऑफ, लिख देता हूँ, in absence of, in absence of amplification, कि हम कह रहे हैं कोई कोई एम्पलीफिकेशन नहीं हो रहा, सिर्फ लॉस हो रहे हैं। In absence of amplification by medium the intensity, the intensity at point reduced by, reduced by a factor R1 R2 e की पावर माइनस टू अल्फा डी। कोई मतलब हम एक कंसिडर कर रहे हैं कि गेन नहीं हुआ है, गेन को एक बार इग्नोर कर दो, हम सिर्फ कंसिडर कर रहे हैं सिर्फ लॉस कितना है। तो लॉस कितना है, जो इनिशियल इंटेंसिटी आई नॉट है उसका R one R two E की power minus two alpha D times ये लॉस है, ठीक है। इसको अपने क्या लिख सकते हैं, आर वन आर टू को अपने क्या लिख सकते हैं, आर वन आर टू को क्या ये लिख सकते हैं, ई की power log R one R two लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ई की power minus two alpha D, तो इसको ये लिख सकते हैं ई की power log R one R two minus two alpha D. क्या इसको ये लिख सकते हैं ई की power minus two alpha D minus log R one R two. ये हमारे पास में लॉस फैक्टर है, ठीक है, जो सिर्फ लॉसेस को रिप्रेजेंट कर रहा है। हमने गेन को, गेन वाले को तो हमने टोटल यहाँ कंसीडर कर लिया था कि इसमें गेन और लॉस दोनों कंसीडर कर लिया हमने, लेकिन यहाँ एक बार अपने सिर्फ लॉसेस को कंसीडर करते हैं भाई लॉस कितना हुआ, और यहाँ पे एक रिलेशन बनाने की कोशिश करेंगे टाइम के साथ में कितना लॉस हुआ, ठीक है। तो वो रिलेशन अपने यहाँ पे बनाने की कोशिश करेंगे। तो एक राउंड ट्रिप में इतना टाइम लगता है, और अपने यदि बात करें जो हमारे पास में लॉसेस है उसको अपने टाइम की फॉर्म में रिप्रेजेंट करें, भाई इतने टाइम में इतने लॉस हो जाते हैं, ठीक है। लेट्स से हमारे पास में जो लॉसेस है वो प्रोपोर्शनल है ई की power minus T by T C. कितने टाइम में हमारे पास में कितने लॉसेज हो जाते हैं। तो यहाँ से आ गया हमारे पास में कि इतना टाइम लगता है एक राउंड कंप्लीट करने में। लेट्स से हमारी जो इंटेंसिटी है, जो लॉसेज है हमारे, वो इस टाइप से हम लिख सकते हैं लॉसेज को ई की power minus T by T C. T C यहाँ पे cavity time, cavity dumping time भी कह देते हैं इसको, cavity dumping time. Cavity dumping time क्या है? कैविटी डंपिंग टाइम एक ऐसा टाइम है जहाँ पे जो हमारे लॉसेज है वो इस टाइप से हो जाते हैं कि इनिशियल इंटेंसिटी की जो हमारी इंटेंसिटी है वो वन बाई ई हो जाती है। उस टाइम को कहेंगे cavity dumping time, T C. T is equal to T C पर जो हमारी इंटेंसिटी है वो इनिशियल इंटेंसिटी की वन बाई ई हो जाती है, जब हमने सिर्फ लॉसेस को ही कंसिडर किया, हमने अभी गेन को कंसिडर नहीं किया यहाँ पे। वैसे गेन भी हो रहा है, यदि सिर्फ लॉसेस को कंसिडर करें अपने तो हमारी जो इंटेंसिटी है वो इनिशियल इंटेंसिटी की आई नोट बाई ई हो जाती है। तो ये टी सी हमें कैलकुलेट करना है। तो इस टाइम पे हमारे पास में कितने लॉसेस हो जाते हैं, टाइम एक राउंड ट्रिप में ये इतना टाइम लग रहा है और एक राउंड ट्रिप में जो इंटेंसिटी है वो इस फैक्टर से कम हो जाती है। तो यदि टी की वैल्यू यहाँ पे अपने पुट करेंगे ई की power minus T by T C है और यहाँ पे टी की वैल्यू पुट करेंगे two N naught D by C, तो ये किसके इक्वल होगा? ये इसके इक्वल होगा वन राउंड ट्रिप में कितना लॉसेस हो रहा है, two alpha D minus log R one R two. ये इसके इक्वल लिख सकते हैं। ये इसके इक्वल कब लिख सकते हैं? जब टाइम की value two N naught D by C है। एक राउंड ट्रिप में कितना टाइम लगा और एक राउंड ट्रिप में कितना लॉस हुआ, टाइम के फ्रेम में भी लिख दिया और हमने डायरेक्ट एक्चुअल जो लॉसेस है रिफ्लेक्टिविटी और जो एटेन्यूएशन कॉन्स्टेंट के फॉर्म में लॉसेस है वो भी लिख दिया और टाइम की फॉर्म में भी लिख दिया। तो जब T equal to two N naught D by C लिखेंगे तभी ये दोनों इक्वेट कर सकते हैं, अदरवाइज इनको इक्वेट नहीं कर पाएंगे अपने, ठीक है, क्योंकि ये जो लॉस है वो एक राउंड ट्रिप में और एक राउंड ट्रिप में टाइम कितना लगा, two N naught D by C. तो टी की वैल्यू यहाँ पुट करो, two N naught D by C into T C. T C है cavity dumping time, two alpha D log R one R two. तो यहाँ से टी सी निकाल सकते हैं अपने, तो two N naught D by C into T C ये किसके इक्वल है, two alpha D minus log R one R two. तो वन बाई टी सी किसके इक्वल होगा, C by two N naught D two alpha D minus log R one R two. ये हमारे पास में होगा कैविटी डंपिंग टाइम।
Cavity damping time. Cavity damping time क्या रिप्रेजेंट करता है? कैविटी डंपिंग टाइम रिप्रेजेंट करता है कि हमारा यदि अपने सिर्फ लॉसेस को कंसिडर करें तो जो हमारी इंटेंसिटी है वो किस टाइम पे इनिशियल इंटेंसिटी की वन बाई ई रह जाती है, यदि सिर्फ लॉसेस को कंसिडर करें अपने, ठीक है। तो ये वन बाई टी सी आ जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास में, तो यहाँ से अपने अपने जो यहाँ से अपने पॉपुलेशन इन्वर्जन की कंडीशन निकाल सकते हैं, threshold population inversion, population inversion threshold condition निकाल सकते हैं in terms of cavity damping time, population inversion in terms of cavity damping time, cavity damping time की टर्म में अपने कैलकुलेट कर सकते हैं। कैविटी डंपिंग टाइम हमारे पास में ये है। थ्रेशोल्ड पॉपुलेशन इन्वर्जन कंडीशन कहाँ से आएगी? गामा से। गामा क्या है हमारे पास में? गेन कोफिशिएंट। ये कितना है हमारे पास में? पाई स्क्वायर, ये हमने निकाला हुआ है, C square omega square N naught square T S P G omega N. Gamma क्या होता है? माइनस अल्फा। देखो गामा क्या लिखा था हमने, यहाँ पे लिखा था माइनस अल्फा, और अल्फा हमने निकाला हुआ है, ये रहा, ये रहा अल्फा। तो यहाँ पे माइनस कर दो just, N two minus N one कर देंगे इसको, तो ये गामा हो जाएगा हमारे पास में N two minus N one. और गामा किसके इक्वल है? यहाँ से भी एक कंडीशन निकाली थी, gamma equal alpha minus one by two D, alpha minus one by two D log R one R two, ये हमारे पास में केस आ जाएगा। तो N two minus N one क्या होगा यहाँ से, N two minus N one, ये आएगी हमारे पास में थ्रेशोल्ड पॉपुलेशन इन्वर्जन कंडीशन। तो क्या होगी? Omega square N naught square T S P pi square C square upon G omega, ठीक है, जी ओमेगा नीचे चला जाएगा, और into alpha minus one by two D log R one R two. अब इसको अपने इसकी फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, C by two N naught D, ठीक है, two alpha D minus log R one R two, two alpha D, two D को अपने यहाँ पे यदि कॉमन ले लें, इसको यहाँ लिख देता हूँ, देखो मैं इसको कैविटी डंपिंग टाइम की फॉर्म में लिखें अपने, N two minus N one को omega square N naught square T S P, T S P है spontaneous time, pi square C square G omega, और ये है two alpha D, two D को यदि अपने टू डी को बाहर निकाल लें या टू डी से मल्टीप्लाई कर दें ऊपर नीचे, टू डी से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, टू डी से ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया, टू डी से नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये है alpha minus one by two D log R one R two, ठीक है। तो ये क्वांटिटी सेम ऐसी की ऐसी आ जाएगी, टू डी से अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, वन बाई टू डी बाहर आएगा, टू डी से अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, two alpha D minus log R one R two, और ये वाला कॉन्स्टेंट सेम आ जाएगा। और ये जो टर्म है हमने कैविटी डंपिंग टाइम निकाला है C by two N naught D two alpha D, तो हम कह सकते हैं इसको two alpha D log R one minus R two को क्या लिख सकते हैं, two N naught D into C into T C, ठीक है। तो ये आ जाएगा omega square N naught cube T S P pi square C square G omega into one by two D two alpha D log R one R two को क्या लिख सकते हैं, two N naught D by C into T C, two N naught D by C into T C. D से डी कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, एन नॉट ओमेगा स्क्वायर ये आ जाएगा हमारे पास में omega square N naught cube T S P pi square C cube G omega into N naught by T C, ये हमारे पास में आ जाएगा। N naught, I think N naught cube हमने पहले ही एन नॉट स्क्वायर था यार, यहाँ पे एन नॉट स्क्वायर था ना, एन नॉट क्यूब क्यों लिखा हमने, एन नॉट क्यूब तो लास्ट में जाके होगा, ये एन नॉट स्क्वायर था, एन नॉट स्क्वायर था, यहाँ एन नॉट क्यूब हो जाएगा ये, इस एन नॉट को हटा दो वन बाई टी सी, ये हो जाएगा omega square N naught cube T S P upon pi square C cube G omega T C. तो ये होगा हमारे पास में condition for threshold population inversion. और ये किस पे डिपेंड करेगा, N two minus N one, जो थ्रेशोल्ड पॉपुलेशन इन्वर्जन है ये मिनिमम इतना होना चाहिए N two minus N one. किस पे डिपेंड करेगा, वन बाई टी सी पे। टी सी जितना ज़्यादा होगा N two minus N one उतना कम होगा। कैविटी डंपिंग टाइम जितना ज़्यादा होगा, कैविटी डंपिंग टाइम जितना ज़्यादा होने का क्या मतलब है, कैविटी डंपिंग टाइम ज़्यादा होने का क्या मतलब है, यहाँ से देख सकते हो। कैविटी डंपिंग टाइम जितना ज़्यादा होगा इंटेंसिटी है उतनी ही जो लॉसेज है उतने कम होंगे। कैविटी डंपिंग टाइम जितना ज़्यादा होगा लॉसेज उतने ही कम होंगे, या टाइम के साथ में जो लॉसेज है उतने ही धीरे धीरे जो लॉसेज है वो टाइम के साथ में बहुत कम स्पीड से हो रहे होंगे, जो रेट ऑफ लॉसेज है बहुत कम होगा यदि टीसी की वैल्यू बहुत ज़्यादा है। ये प्रेडिक्ट कर सकते हो इन फॉर्मूले से तुम, ठीक है, थोड़ा सा फिजिकली इसको एक्सप्लेन कर सकते हो तुम इन फॉर्मूले के बेसिस पे। स्पॉन्टेनियस टाइम जितना ज़्यादा होगा उतना ही हमें ज़्यादा रिक्वायर्ड होगी N two minus N one की वैल्यू उतनी ज़्यादा हो। जी ओमेगा यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है डेंसिटी ऑफ स्टेट फॉर जो हमने अपर लेवल जो लिया है उसकी जी ओमेगा कितना है, ठीक है, उसका डेंसिटी ऑफ स्टेट कितनी है उस पर्टिकुलर लेवल की जहाँ से ट्रांजिशन हो रहा है, ठीक है। और बाकी तो कॉन्स्टेंट है। ओमेगा हमारे पास में जो इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी है उस पर भी ऑब्वियसली डिपेंड करेगा, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे भी डिपेंड करेगा मीडियम के। तो ये हमारे पास में होगी थ्रेशोल्ड पॉपुलेशन इन्वर्जन। तो हम कह सकते हैं T C should be large, T C should be large, जिसकी वजह से N two minus N one की जो वैल्यू वो बहुत ज़्यादा स्मॉल हो। ठीक है, इसे अपने कहेंगे थ्रेशोल्ड पॉपुलेशन इन्वर्जन कंडीशन। ये याद रखना कंडीशन। और ये कैविटी डंपिंग टाइम वाला फॉर्मूला भी तुम्हें याद होना चाहिए, लॉसेस के बारे में ये पता होना चाहिए, और ये ये वाला फॉर्मूला भी, गेन कोफिशिएंट और लॉस कोफिशिएंट, ये वाला फॉर्मूला भी पता होना चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं कई बार।